Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम आपको स्टिचिंग की वीडियो डाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत लेट लगा है, लेकिन आपको फाइनली स्टिचिंग की वीडियो मिल जा रहा है। तो देखिए, स्लीव है और पाइपिंग है, ये हमारे आगे की पट्टी है। तो फ्रेंड्स, हमने कटिंग की वीडियो अपलोड की है, आप उसको देख लीजिएगा। ये हमारा बैक पार्ट है, ये फ्रंट पार्ट है। तो हम पहले फ्रंट पार्ट से स्टिचिंग की वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट को ले लिया है और आपको यहाँ पे सुई में धागा लेके इसको गांठ लगा लेना है। तो आपको यह हाथ से ही सिलना है, क्योंकि हमने ये पेपर पे बताया है और बहुत ही इजी तरीके से। तो फ्रेंड्स, ये पेपर है तो पेपर पे बहुत ही दिक्कत होती है, तो आप यहाँ पे देख के आसानी से सिल लेते हैं। तो देखिए, हम पहले ये फ्रंट वाला टक्स का सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे आपको ऐसे फोल्ड कर लेना है, उसके बाद यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा लेना है। तो आप चाहें तो बड़ी वाली सुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थोड़ा कड़क होता है, इसलिए हमें थोड़ा सिलने में दिक्कत होती है, लेकिन अगर आप एक दो बार कोशिश करेंगे तो आपको अच्छे से आ जाएगा। लेकिन आप पहली बार सिल रहे हैं तो ऐसे सिलें तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो देखिए, आपको यहाँ पे पूरा सिलाई लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको गांठ लगा के कट कर लेना है धागे को पक्का करके। तो देखिए, यहाँ पे हमने एक टक्स लगा लिया है। तो सेम आपको ऐसे ही टक्स को लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो लॉन्ग हो जाएगा क्योंकि इसमें बारीकी से मैंने बताया है और ये पेपर है, तो इसमें आपको अच्छे से सिलने का तरीका बताया हमने। तो देखिए, अब यहाँ पे हमारा दूसरा टक्स हम लगाएंगे। तो आपको ऐसे फोल्ड करना है, क्योंकि ये कपड़ा नहीं है, आप जैसे चाहे वैसे फोल्ड नहीं कर सकते हैं, ये पेपर है। तो आपको यहाँ पे अच्छे से पकड़ के इसको रखना होगा, नहीं तो ये फट सकता है। तो देखिए, यहाँ पे ऐसे आपको फोल्ड कर लेना है बराबर में। फिर आप जो भी निशान लगाए हैं उस हिसाब से इस पर स्टिचिंग कर लीजिए। तो देखिए, आपको दूसरा टक्स का सिलाई लगा के हम यहाँ पे दिखा रहे हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही पकड़ के सिलाई लगाते जाना है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे हमने दूसरा टक्स भी लगा लिया है लगभग। तो आपको ऐसे ही सारे टक्स को लगा लेने हैं। तो यहाँ पे हम इसको पक्का करके उसके बाद कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं, आपको जैसे भी कंफर्टेबल हो उस हिसाब से सिलाई करिएगा। हाथ में लेके भी कर सकते हैं, क्योंकि हाथ में ऊपर लेके करने से बहुत ही जल्दी सिलाई हो जाता है। तो देखिए, इसको हमने सिलाई लगा लिया है। अब हमारा जो तीसरा टक्स है, यहाँ से आपको दिखाते हैं, इसको हम सिलाई लगाएंगे। तो आपको ऐसे फोल्ड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ऐसे हाथ से उंगली से आपको बिठा लेना है, क्योंकि ये पेपर है। तो यहाँ पे आपको बिठा लेना। उसके बाद यहाँ पे जितना हमारा निशान लगा है उस हिसाब से आपको पकड़ के सिलाई लगाते जानी है।
तो हमने यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पे आपको ये हमारा जो टक्स है ये थोड़ा तिरछा ही जाता है, एकदम स्ट्रेट नहीं जाता है, क्योंकि हमने ये तिरछा लगाया है ना, तो इसलिए तिरछा ही जाता है। ये हमारी सिलाई जो होती है तिरछा ही होती है, चाहे आप कपड़े भी लगाएं या पेपर पे। तो आप जिस सा निशान लगाए हैं वैसे ही सिलाई लगाते जाइए। तो फ्रेंड्स आपके कमेंट पे हमने स्टिचिंग की वीडियो डाली है, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और फ्रेंड्स आपको जो भी वीडियो देखना है आप कमेंट करके बता सकते हैं, तो हम आपको कमेंट पे वो वीडियो ज़रूर देंगे और आपको बहुत ही इजी तरीके से समझाएंगे ताकि आपको सिलाई में कोई भी दिक्कत ना आए। तो फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे जुड़े हैं तो आप हमारे चैनल पे लगातार वीडियो देखते जाइए। तो फ्रेंड्स ये वीडियो लाने में बहुत ही देरी हो गई, इसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको पूरा यहाँ पे पक्का कर लेना है, उसके बाद आपको धागा कट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, आप कपड़े पे सिल रहे हो या पेपर पे, यहाँ पे आपको पक्का करके ही काटना है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे तीनों टक्स को सिल लिया है। अब यहाँ पे हम पक्का करके इसको कट कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे चौथे टक्स की सिलाई करेंगे जो हमारा आखिरी टक्स होगा। फ्रंट पार्ट पे ही हमारा फोर टक्स वाला ब्लाउज़ है, तो ये फ्रंट पार्ट को हम बना रहे हैं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे अब ऐसे रखना है। देखिए हमारा तीनों टक्स कितने अच्छे से लगे हैं, ये हमारी कटोरी के जैसे कितने अच्छे से बन रही है। तो ये पेपर है फ्रेंड्स, तो ये कड़क होता है इसलिए ये उठा उठा ही रहता है। तो ये हमारा आखिरी जो है इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर जो हमने निशान लगाया है उस हिसाब से आपको सिलना है। तो फ्रेंड्स अगर इसमें कोई भी चूक हो गई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपनी सुझाव ज़रूर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो हमें ऐसे ही इस टक्स को भी सिल लेना है। तो यहाँ पे टक्स को सिलने के बाद हम यहाँ पे इसमें बटन पट्टी और चांद पट्टी बनाएंगे। तो देखिए आपको हमने यहाँ पे वीडियो पूरा बारीकी से दिखाया है, इसलिए फ्रेंड्स ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, क्योंकि आप लोगों का कमेंट ज़्यादा आ रहा था। तो हम सोचे थे कि अगर ये वीडियो कट करके बनाएंगे तो हो सकता है आपको समझ ना आए। तो फ्रेंड्स प्लीज़ ये वीडियो पूरा देखिएगा। तो देखिए हमने चारों टक्स की सिलाई लगा ली है, वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स ये हाथ से सिलाई होती है तो इसलिए वीडियो बढ़ ही जाता है, क्योंकि मशीन से सिलाई होती है तो बहुत ही जल्दी हो जाती है। तो ये हमारा जो दूसरा पार्ट है, तो सेम इसको भी ऐसे ही बनाना है जैसे हमने फ्रंट पार्ट को, ओ सॉरी, तो देखिए यहाँ पे हमने इसको भी तैयार कर लिया है।
तो आप देख सकते हैं, अब यहाँ पे हम आपको चाँद पट्टी और बटन पट्टी यानी कि काज और बटन जिसको बोलते हैं, तो देखिए ये हमारा बराबर है और देखिए कितना उभरा उभरा से कटोरी बना है हमारा। तो यहाँ पे जो हमने पट्टियाँ कट की है अब उसको ज्वाइंट करेंगे हम। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो बड़ा होगा उसको हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो हमने बहुत ही बारीकी से बताया है, इसलिए ये लंबा हो गया है, आपको हम बार बार बता रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो अब यहाँ पे हम पट्टियाँ लगाएंगे जो हम यहाँ से देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे उल्टे तरफ से किया है और पट्टी को ऐसे रखा है। तो ये हमारी बटन वाली पट्टी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जो बटन वाली पट्टी होती है वो उल्टे साइड से हम ला के फिर फ्रंट साइड से फोल्ड करेंगे। तो आपको यहाँ पे ऐसे ही पूरा सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे आपको ऐसे सिलाई लगाते जाना है पूरा अच्छे से। उसके बाद हम इसको पक्का कर लेंगे और फिर हम फोल्ड करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा लिया है। तो धागे को पहले पक्का कर लेते हैं और उसके बाद हम धागे को कट कर लेते हैं। यहाँ पे जो हमारा देखिए ये हमारा फ्रंट पार्ट है, सीधा है। अब यहाँ पे आपको ऐसे रखना है और इसको यहाँ पे एक बार फोल्ड करना है, फिर एक बार और फोल्ड करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिलाई लगाते जाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने टाके पे ध्यान नहीं दिया है, छोटा टाका या बड़ा टाका हो सकता है, तो आपको सिलाई पे ध्यान देना है क्योंकि ये हम तो सीख रहे हैं। तो सीखने के बाद आप अच्छे से सिलाई करिए। तो यहाँ पे आपको सिलते जाना है। तो देखिए इसके ऊपर से आपको सिलाई लगानी है। ये हमारी बटन पट्टी है, आपको ये ध्यान रखना है। हमारी बटन पट्टी दाहिने तरफ होती है और जिसमें हम काज बनाते हैं वो बाएं तरफ होती है। तो इसमें हम सेम उल्टा करेंगे उसमें। तो इसको हम यहाँ तक सिल लेते हैं, उसके बाद हम चांद वाली पट्टी को बनाएंगे। तो देखिए ये हमारा सिल चुका है, यहाँ पे हम पक्का कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम देखिए इसको हमने बना लिया है। अब इसको दिखाते हैं अच्छे से। तो ये हमारा जो दूसरा पार्ट है इसका, यहाँ पे हम ये जो पट्टी कट की है इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे। ऐसे फोल्ड कर लेना है और इसको सीधे तरफ से लगाना है। बस आपको यही ध्यान देना है। जो हम बटन पट्टी लगाएंगे वो उल्टी तरफ से लगा के सीधे में फोल्ड करेंगे और ये जो हम काज वाली पट्टी बनाएंगे इसको हम सीधे में लगा के उल्टी तरफ फोल्ड करेंगे। तो अब यहाँ पे हम इसको सिलाई लगाते हुए पूरे अच्छे से आपको दिखा रहे हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको पूरा अच्छे से सिल लेना है और जो हमारा बड़ा था उसको हमने कट कर लिया है। अब इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे पक्का करके। तो आपको यहाँ पे सिलाई को पक्का कर लेना है और यहाँ पे ऐसे आपको यहाँ पे उंगली से दबाते हुए अच्छे से इस पर तो हमने यहाँ पे पेपर को बिठा लिया है। अब यहाँ पे आपको इस तरफ से यहाँ पे जो हमारी सिलाई है ऐसे फिर यहाँ पे फोल्ड करना है। तो ये देखिए हमने बहुत ही ध्यान से दिखाया है। इसको फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ से आपको बंद कर देना है। जो हमारा एक्स्ट्रा होगा उसको बाद में हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको देख रहे हैं ये हमारा बड़ा है तो इसको हम कट कर लेंगे। अब यहाँ पे ऐसे ही सिलाई लगाते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें बहुत ही बारीकी से हमने आपको बताया है। अगर फिर भी आपको दिक्कत आए तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको भी सिल लिया है और यहाँ पे अब हम धागा को पक्का करके इसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको दोनों तरफ हमने ये लगा लिया है। अब नीचे का हम फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। ये जो हमारा एक्स्ट्रा था इसको हमने कट कर लिया, तो आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम फोल्ड करके नीचे की तरफ सिलेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एक ही बार फोल्ड करके दिखा रहे हैं क्योंकि ये हमारा पेपर है तो ये हमारा खुलेगा नहीं। तो हम जो कपड़ा जो सिलेंगे तो आपको वहाँ पे डबल फोल्ड करना है। जो तुरपाई करेंगे या फिर सिलाई करेंगे तो आपको इसमें ध्यान रखना है। तो मैंने पेपर में हर जगह एक ही बार फोल्ड किया है। अब एक बार फोल्ड करके इसको हम यहाँ पे सिलाई लगा लेते हैं, या आप दूर दूर टाका की तरह करके बाहर की तरफ तुरपाई की तरह बना सकते हैं। तो मैंने वैसे ही बनाया है क्योंकि ये हमें तुरपाई ही करना है। तो हमने देखिए बड़ा बड़ा टाका लगा के और बाहर की तरफ हमारा छोटा दिखेगा। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही बना लेना है। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही सिलते जाना है तुरपाई की तरह करके, या फिर आप तुरपाई कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे एक ही बार फोल्ड दिखाया गया है तो आप दो बार फोल्ड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको पक्का कर लेना है धागे को, उसके बाद कट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने धागे को पक्का करके कट कर लिया है। अब ये हमारा दूसरे साइड का है, उसको भी हम ऐसे ही सिल लेंगे। तो देखिए बाहर से ये हमारी तुरपाई की तरह दिख रही है। तो सेम प्रोसेस इसमें भी करेंगे हम, जितना फोल्ड करना है उसमें उतना फोल्ड करके इसको भी हम सिल लेंगे।
तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है, बस मैंने एक ही बार फोल्ड किया है। अब अगर आप कपड़े पे सिल रहे हैं तो आपको दो बार फोल्ड करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों बना लिया है। अब हम बैक पार्ट को लेंगे और जो भी हमारा टक्स है उस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको उसी तरीके से सिलाई लगानी है जो मैंने पहले टक्स को ही सिलाई लगा के बताई थी आपको। तो सेम वैसे ही इस सारे टक्स को भी सिल लेना है जो दोनों टक्स हैं। तो देखिए यहाँ पे हम इस टक्स को सिल के आपको दिखाते हैं। तो हम यहाँ से नीचे से उठाएँगे और ऊपर की तरफ यहाँ पे सिलते जाएँगे। तो देखिए हमने इसको सिल लिया है और दूसरे साइड भी हम ऐसे ही सिल लेंगे। तो यहाँ पे भी आपको सिल के दिखाते हैं। तो देखिए मैंने दोनों तरफ सिल लिया है। अब यहाँ पे जो हमारा नीचे का है ये हम फोल्ड करके इस पर भी सिलाई लगाएंगे। जो मैंने सेम प्रोसेस आगे के पल्ले में किया है वही हम पीछे के पल्ले में भी करेंगे। तो हम इसको भी सिल लेते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए हम इसको सिल के नहीं दिखाएंगे, आपको ऐसे ही पूरा सिल लेना है। देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा दिखा दे रही हूँ। अब यहाँ पे देखिए हमने इसको सिल लिया है। अब मेरा पीछे का और आगे का पल्ला तैयार हो गया है। अब ये हमारा स्लीव है, तो स्लीव को भी हम इतना फोल्ड करेंगे। तो आप यहाँ पे ध्यान देना है कि मैंने एक ही बार फोल्ड किया है और आपको दो बार फोल्ड करना है कपड़े पे सिल रहे हैं तो। ये बार बार बता रही हूँ आपको, दिक्कत ना आए। तो आपको यहाँ पे इसको भी पूरा वैसे ही सिल लेना है। तो देखिए हमारी सिलाई जो है बाहर की तरफ से नहीं दिख रही है। तो हमने सारे पार्ट्स को तैयार कर लिए हैं। अब इसको जॉइंट करना है। तो पहले हम शोल्डर को जॉइंट करते हैं। तो ऐसे रख के हम देख लेंगे, जो भी हमारा पल्ला भारी होगा उसको हम कट कर लेंगे। तो देखिए हमने कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे शोल्डर को जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे आपको हाफ हाफ इंच का मार्जिन देते हुए शोल्डर को जॉइंट कर लेना है और हाफ इंच का मार्जिन आपको कपड़े में भी देना है। तो यहाँ पे आपको पक्का कर लेना है, उसके बाद सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए यहाँ पे हमने शोल्डर को ज्वाइन कर लिया है। अब यहाँ पे हम धागे को पक्का कर लेंगे, उसके बाद हम कट कर लेंगे और सेम इसी तरीके से हम दूसरे शोल्डर को भी ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको ऐसे पकड़ के यहाँ पे भी इसको भी सिल लेना है। तो हमें इसी तरीके से इस तरफ के शोल्डर को भी ज्वाइन कर लेना है।
तो देखिए यहाँ पे हम इसको ज्वाइंट कर लिए हैं और धागे को पक्का कर लिए हैं। अब इसको हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स सेम इसी तरीके से हमने दोनों को ज्वाइंट कर लिया है। अब आपको स्लीव लगाना है तो आपको ऐसे यहाँ पे उंगली से यहाँ पे बिठा लेना है पेपर को। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो हमने स्लीव की स्टिचिंग की थी, अब यहाँ पे हम बीच में कट कर लेंगे और सेंटर से ये हमको इसको लगाएँगे। तो फ्रेंड्स अभी मैंने आगे का पल्ला कट नहीं किया है, जैसे हम हाफ़ इंच की गुलाई देते हैं आगे की तरफ़, वो मैंने नहीं दिया है, क्योंकि ये सिलने में दिक्कत आ जाती है, पता नहीं चलता है कौन सा है, तो इसलिए आप सिल के उसके बाद भी ऐसे कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा, ये भी मेन पॉइंट है, आप यहाँ पे बाद में भी कट कर सकते हैं ऐसे पकड़ के, उसके बाद आप आसान तरीके से लगा सकते हैं। तब देखिएगा यहाँ पे हम बीचों बीच शोल्डर पे रखेंगे जहाँ पे हमने कुट लगा रखा है, और एक साइड से हम एक तरफ सिलाई लगाएँगे और एक साइड से एक तरफ, ताकि हमें पेपर है तो सिलने में दिक्कत भी नहीं आए और बीचों बीच अच्छे से हमारा स्लीव भी लग जाए। तो आप अगर ऐसे सिलाई लगाते हैं स्लीव की तो आपकी स्लीव बहुत ही अच्छे तरह से लगती है। आधे हम इस पार्ट में लगाएँगे और आधे साइड उधर से हम लगा लेंगे। तो यहाँ पे आपको जो पेपर की गुलाई है यहाँ पे हल्का हल्का घुमाते हुए सिलाई लगाते जाना है, क्योंकि आप कपड़े के जैसा चाहेंगे वैसे नहीं सिल पाएँगे, तो यहाँ पे थोड़ी दिक्कत होती है। तो आपको पूरे अच्छे से यहाँ पे ध्यान से सिलाई लगाना होगा। आप मेरे को देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत ही ध्यान से यहाँ पे सिलाई लगाया है। हल्का हल्का आपको घुमाते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। इसीलिए मैंने पूरा कंप्लीट वीडियो दिखाया है ताकि आप ये ना सोचें कि मैंने अलग से कहीं बना लिया है। तो यहाँ पे मैंने फुल वीडियो इसीलिए दिखाया है ताकि आप देख सकें कैसे कैसे घुमा के इसमें सिलाई करनी है, क्योंकि ये पेपर है तो ये फटने का डर रहता है, कहीं भी मुड़ता है तो फट जाता है। तो आपको ऐसे ही यहाँ तक सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम एक ही स्लीव को सिल के दिखाएंगे, क्योंकि दूसरे स्लीव को सेम उसी तरीके से आप लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ तक हमने इसको सिल लिया है। अब यहाँ पे हम बीच से फिर सिलाई लगाएंगे और उस साइड तक हम लगा देंगे। तो देखिए आपको यहाँ पे हम मोड़ के दिखाते हैं। तो इस साइड से भी आपको थोड़ी दिक्कत आएगी, क्योंकि ये घुमाव है, स्लीव है, तो आपको लगाने में दिक्कत आ सकती है। तो देखिए ये मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया है, यहाँ पे आपको बारीकी से पूरा वीडियो दिखाया है। तो देखिए यहाँ से आपको ऐसे ही घुमाते हुए सिलाई लगाते जाना है, जैसे मैंने आगे की तरफ लगाया है।
यहाँ पे हमने थोड़ी बड़ी बड़ी टाँके दी हैं क्योंकि ये जल्दी से कंप्लीट हो जाए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही लंबा होता जा रहा है, मैं देख रही हूँ। तो थोड़ा बड़ा बड़ा टाँका दे के हम यहाँ पे जल्दी से सिलाई करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको देखना ज़रूरी है, देखिए मैं यहाँ पे हल्का हल्का घुमाते जा रही हूँ। एक ही बार पूरा आपको नहीं घुमाना है क्योंकि ये घूमेगा ही नहीं, क्योंकि ये कड़क होता है पेपर। तो धीरे धीरे एक एक जो स्टेप हम सिल रहे हैं उसको हम घुमाते जाएंगे यहाँ पे देखिए और सिलते जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन आप कोशिश करेंगे तो एक दो बार में आपसे आसान तरीके से हो जाएगा और उसके बाद आपको सिलने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप दो तीन बार पेपर पे सिल लीजिए, उसके बाद आप कपड़े पे ट्राई करिए। तो कपड़े पे भी अगर ट्राई करें तो हाथ से ही पहले सिल लें, उसके बाद आप मशीन से उसके ऊपर सिलाई लगा दें और बहुत ही आसान तरीके से आपको सिलाई आ जाएगी। और मेरे चैनल में आपको सिर्फ आसान आसान तरीके से सिलाई करने को मिलता है। तो देखिए यहाँ पे हमने स्लीव को लगा लिया है। अब यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे दबा के पेपर को रखना है, इसको बिठाते जाना है उंगली से। तो हमने यहाँ पे उंगली से दबाते हुए इसको बिठा लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट प्रोसेस है यहाँ पे दूसरी स्लीव लगाना। तो फ्रेंड्स हम दूसरी स्लीव की वीडियो नहीं डालेंगे। यहाँ पे हमने दूसरी स्लीव भी ज्वाइन कर लिया है। अब हम पाइपिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स हमने पाइपिंग कट कर ली है। अब यहाँ पे आपको हाथ से पाइपिंग को जोड़ना बताएंगे। तो ये जो हमारा तिरछा है इसको हम ऐसे नहीं रखेंगे, ऐसे रख के इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, आपको सीधी पट्टी नहीं जोड़नी है, यहाँ पे तिरछी ऐसे ही जोड़नी है जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। उसके बाद हम आपको सिलना बताते हैं। तो यहाँ पे हमने देखो जोड़ लिया है।
तो यहाँ पे आपको ज्वाइंट करके धागे को पक्का करके कट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको उंगली से ऐसे दबा लेना है। अब यहाँ पे हम सीधा कट कर लेंगे। यहाँ पे फोल्ड करेंगे, फिर ऐसे फोल्ड करेंगे और ऐसे पूरा फोल्ड करके हम पाइपिंग को तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पाइपिंग लगाने में बहुत ही दिक्कत आएगी क्योंकि ये हमारा पेपर है। तो आप बारीकी से लगाइएगा जैसे मैं आपको बता रही हूँ। इसमें थोड़ा पेपर भी फट जाता है, फिर कोई दिक्कत नहीं, आप एक दो बार लगाएंगे तो आपको आ जाएगा। तो आपको ऐसे ऊपर की तरफ से रखना है और पूरा सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए आपको ऐसे ऊपर रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा मार्जिन देते हुए आपको सिलाई लगाते जाना है। तो ये फ्रेंड्स पेपर है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। हल्का हल्का घुमाव करते जाइएगा। अगर ये आपको दिक्कत आए तो यहाँ पे छोटे से प्लेट डाल दीजिएगा, तो फिर आपको अच्छे से सिलाई हो जाएगी।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे छोटे से प्लेट डाल दीजिएगा तो फिर अच्छे से सिल लेंगे आप, नहीं तो ऐसे ही बारीकी सिलाई करते जाइएगा, ऐसे घुमाते हुए सिलाई करते जाइएगा आप। तो आपको ऐसे ही पकड़ के पूरे पाइपिंग को सिल लेना है और उसके बाद अब इसको हम पाइपिंग बनाना बताएंगे। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिक्कत आएगी, अगर आप पाइपिंग बनाना चाहें तो पाइपिंग बना सकते हैं, नहीं तो आप तुरपाई वाला गला भी बना सकते हैं। तो इसमें मैंने पाइपिंग बनाना बताया है, तो आप इसमें पाइपिंग बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ तक सिल लिया है। आपको सेम इसी प्रोसेस को पूरा राउंडिंग में घुमा के सिलाई लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं दिक्कत तो आएगी, पर आप सिल लीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ तक पूरा सिल लिया है। अब इसको आप फोल्ड करिएगा, उसके बाद पाइपिंग बनाइएगा और आप चाहें तो फिर इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके सिर्फ तुरपाई भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान होता है अगर तुरपाई कर लेंगे तो। अगर पाइपिंग बनाना है तो यहाँ पे आपको हम फोल्ड करके बताते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप एक बार फोल्ड करना है बस ऐसे, और यहाँ पे इतना छोड़ देना है जैसे हम पाइपिंग छोड़ते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा फट गया पेपर, तो आपको बहुत ही बारीकी से करना होगा। और इसके बाद हम इस पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो आप चाहे तो अंदर की तरफ से सिलाई लगाएं या बाहर की तरफ से। तो यहाँ पे हम आपको सरल तरीका बताते हैं। यहाँ पे अंदर की तरफ से सिलाई लगाते जाइएगा फोल्ड करके और बाहर से पाइपिंग देखते जाइएगा। तो फ्रेंड्स सेम इसी तरीके से आपको पूरे गले में पाइपिंग लगा लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं आगे की तरफ से आप ऐसे फोल्ड करिएगा और ऐसे भी सिलाई लगा सकते हैं। तो मैंने दो तरीके से इसमें बताया है आपको, आप ऐसे भी सिलाई लगा सकते हैं और चाहे तो आप बाहर की तरफ से तुरपाई की तरफ भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जल्दबाजी करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि ये पे दिक्कत होती है। जब मेरे से भी दिक्कत हो रही है तो आपसे तो स्वाभाविक है दिक्कत होगी, क्योंकि आप पहली बार सिलेंगे। तो यहाँ पे आपको ऐसे ही सिल के अच्छे से बता रही हूँ। अब वहाँ पे आपको पूरा गले में ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है, जैसे हमने इतना लगाया है पूरे स्टेप पे ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हमारा सिर्फ फिटिंग की सिलाई लगाना बाकी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने यहाँ तक सिलाई लगा लिया है, बस थोड़ा सा बाकी है एक दो इंच, तो इसको भी हम ऐसे ही सिल लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पे हमने इसको भी सिलना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे थोड़ा सा बाकी है, इसको सिल लेंगे, उसके बाद हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे बस। तो फ्रेंड्स आपको फाइनली वीडियो देखने को मिल गया। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने पाइपिंग बना लिया है। देखिए पेपर में ही बना है पर बहुत ही खूबसूरत बना है। अब यहाँ पे हम ऐसे फोल्ड करेंगे, उसके बाद यहाँ पे हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे।
तो यहाँ पे आपको जो भी आपका फिटिंग का निशान है आप निशान को लगा लीजिए, उसके बाद आप फिटिंग की सिलाई लगा लीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो भी एक्स्ट्रा बचेगा उसको आप कट कर सकते हैं। तो आपको ध्यान देना है जहाँ से हम सिलाई करेंगे वहाँ भी पक्का करना है और फिर आखिरी में भी पक्का करके काटना है। तो आपका जो भी फिटिंग की सिलाई है देखिए हम निशान लगा के इस पर आपको ऐसे सिलाई लगाते जाना है और दोनों साइड आपको ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। और जो भी हमारा एक्स्ट्रा बचेगा हम मार्जिन छोड़ के उसके बाद कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारी ये ब्लाउज़ सिल के कंप्लीट हो जाएगी फाइनली। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हम हाथ से बना रहे हैं इसलिए हमें लेट लग रहा है। फ्रेंड्स हम आपको कितनी बार बता दिए हैं इसीलिए वीडियो बड़ा हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमने सिलाई लगा लिया है। अब यहाँ पे हम धागे को पक्का कर लेंगे, उसके बाद हम कट कर लेंगे और सेम इसी तरीके से हम दूसरे साइड भी फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। जितना हमारा मार्जिन रहेगा यहाँ पे, जितना हमारा फिटिंग का निशान रहेगा उतने पे हम सिलाई लगा लेंगे और आपको भी ऐसे ही लगा लेना है। तो देखिए हमने दोनों साइड सिलाई लगा लिया है और जो भी हमारा एक्स्ट्रा बचा है इसको हम यहाँ पे कट कर दे रहे हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना, पूरे पेपर को ऐसे बॉल की तरह बना लेना है, उसके बाद सीधा करना है, क्योंकि ये फ्रेंड्स पेपर है तो ये सीधा ऐसे ही करेंगे तो ये फट जाता है। तो आपको ऐसे ही सिकुड़ा लेना है। उसके बाद देखिए आपको धीरे धीरे, ये नहीं कि जल्दी जल्दी, धीरे धीरे आपको ऐसे निकालना है। जहाँ पे हमारा स्लीव है पहले स्लीव को निकालना है, दोनों साइड स्लीव को। उसके बाद आप हाथ से प्रेस कर सकते हैं। और देखिए हमारी ब्लाउज़ बन के कंप्लीट हो गई है पूरी। फाइनली हमने आपको अच्छे से बता दिया है। अब यहाँ पे आपको ऐसे जैसे जैसे हमारा ब्लाउज़ है यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से प्रेस कर लिया है। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमने सिलाई बताई है, हमारी एक भी धागा ऊपर नहीं दिख रही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने टाका की तरह सिलाई लगाया था फिर भी मैं ऊपर की तरफ ज़्यादा नहीं दिखाई थी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा लगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो कौन सा बनाए ज़रूर बताइए। Thank you, धन्यवाद।